दोस्तों नमस्कार, welcome to GS fighters. दोस्तों टारगेट सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज practice set नंबर 41 को डिस्कस करेंगे। और जैसा कि आपको पता है कि हम लोग जीके और जीएस के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं टारगेट सीरीज के अंतर्गत, और ये क्वेश्चंस हमने तैयार किए हैं delhi police exam, Uttar Pradesh police exam का जो syllabus है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। और साथ में इंक्लूड रहते हैं हमारे करंट अफेयर से प्रश्न। देखिए करंट अफेयर से रिलेटेड हमने कुछ बदलाव किया है, और बदलाव ये है कि आपको पहले वीडियो के स्टार्टिंग में 3 से 4 प्रश्न करंट अफेयर से देखने को मिल जाते थे। अभी हमने किया है कि 2 स्लाइड के अंतर्गत ज़्यादा से ज़्यादा जो है करंट अफेयर्स को रखने का प्रयास किया है। अब आपको करंट अफेयर क्वेश्चन की फॉर्म में, क्वेश्चन आंसर की फॉर्म में नहीं मिलेगा, बल्कि एक फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन मिलेगी आपको, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा करंट अफेयर कर, कवर करने का हमने प्रयास किया है। आपको ये करंट अफेयर वीडियो के एंड में मिल जाएगा, एक बार देख लीजिए। अगर बदलाव अच्छा लगता है तो कंटिन्यू करेंगे, और अगर आप कहते हो कि इसको चेंज किया जाए तो आप जैसी भी राय देंगे हम उस पर काम करेंगे, ठीक है। चलिए, तो अभी तक आपने GS FIGHTERS को सब्सक्राइब नहीं किया है तो GS FIGHTERS आपका अपना चैनल है, इसको सब्सक्राइब कीजिए, और वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक ज़रूर करना। चलिए पहला प्रश्न पढ़िए, भारत और बांग्लादेश के मध्य निम्न में से कौन सा युद्ध अभ्यास होता है? भारत और बांग्लादेश के मध्य मित्र शक्ति, धर्म गार्जियन, मैत्री युद्ध अभ्यास या संप्रीति एक्स। देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब है option number D, Sampriti X जो है एक्सरसाइज इंडिया और बांग्लादेश के मध्य होती है। चलिए थोड़ी सी डिटेल में और बहुत सारी एक्सरसाइज हैं जो कि इम्पोर्टेंट हैं, उनको हम एक बार रिवाइज कर लेते हैं। जैसे संप्रीति हो गया हमारे प्रश्न का जवाब। संप्रीति एक्सरसाइज इंडिया और बांग्लादेश के मध्य होती है। मित्र शक्ति इंडिया और श्रीलंका, मैत्री एक्सरसाइज इंडिया थाईलैंड, वज्र प्रहार इंडिया और यूएसए के मध्य होती है। युद्ध अभ्यास के नाम से ही है, युद्ध अभ्यास इंडिया और यूएसए के मध्य होता है। नोमैडिक एलिफेंट इंडिया और मंगोलिया के मध्य होता है। गरुड़ शक्ति इंडिया और इंडोनेशिया। शक्ति एक्सरसाइज इंडिया फ्रांस के मध्य होती है। धर्म गार्जियन इंडिया जापान के मध्य है। सूर्य किरण इंडिया और नेपाल के मध्य है। Hand in hand exercise India और चाइना। सिम्बेक्स इंडिया सिंगापुर और शक्ति एक्सरसाइज इंडिया और फ्रांस, और कॉर्पोरेट एक्सरसाइज इंडिया और थाईलैंड के मध्य होने वाली एक्सरसाइज है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट जो है एक्सरसाइज हैं, इनको आप ध्यान रखिए। दूसरा प्रश्न है, निम्न में से किस भारतीय राज्य की सीमा भूटान राष्ट्र के साथ नहीं लगती है? आपके ऑप्शंस, यानी कि नॉर्थ ईस्ट का जो मैप है आपको कंठस्थ याद होना चाहिए, आपके दिमाग में छप जाना चाहिए नॉर्थ ईस्ट का स्टेट का जो मैप है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न पहले भी पूछा है और आगे भी पूछे जाने की संभावना है।
ठीक है, तो आपको बताना है भूटान से कौन से देश की, कौन से प्रदेश की सीमा नहीं लगती है? सिक्किम, मेघालय, पश्चिम बंगाल या फिर अरुणाचल प्रदेश। देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी है। मेघालय भारत का ऐसा राज्य है जिसकी सीमा भूटान से नहीं लगती है। ठीक है, एक बार मैप में इसके दर्शन कर लेते हैं, भूटान है कहाँ पर। आप देखेंगे इस तरीके से ये भूटान है। ठीक है, और इधर अरुणाचल प्रदेश हो गया, असम हो गया, इधर सिक्किम इधर हो गया और ये पश्चिम बंगाल, इस तरीके से पश्चिम बंगाल यहाँ तक फैला हुआ है। ठीक है, अब आप देख लीजिए हमारे ऑप्शंस में सिक्किम भी था, पश्चिम बंगाल भी था, अरुणाचल प्रदेश भी था और मेघालय भी था। बट आप देखोगे मेघालय इधर है, सेपरेट है उससे, बिल्कुल भूटान से सीमा नहीं लगती है मेघालय की। ओके, भारत के पड़ोसी देशों में पूर्व में है म्यांमार, बांग्लादेश, उत्तर में भूटान है, नेपाल और चीन, उत्तर पश्चिम में आपको अफगानिस्तान और पाकिस्तान मिलेंगे। ठीक है, ये भारत के पड़ोसी देश हो चुके हैं। भूटान की स्थलीय सीमा भारत के चार राज्यों से लगती है। देखेंगे आप, एक तो सिक्किम है, दूसरा पश्चिम बंगाल है, तीसरा असम है और चौथा है अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, इनको याद रखिए ज़रूर। और बांग्लादेश के तीनों ओर से घिरा हुआ भारत का एकमात्र राज्य त्रिपुरा है, इसको भी याद रखेंगे आप। ठीक, और अच्छा एक चीज़ और याद रखिए कि बांग्लादेश से कौन-कौन सी सीमा लगती है, कौन-कौन से राज्य की सीमाएं लगती हैं। एक तो पश्चिम बंगाल हो गया, एक सेकेंड हम इसको इरेज करते हैं। देखिए बांग्लादेश से कौन-कौन से राज्यों की सीमा लगती है। देखिए बांग्लादेश यहाँ तक इस तरीके से है, तो एक तो मिजोरम हो गया, त्रिपुरा हो गया, मेघालय हो गया, असम हो गया। असम की सीमा यहाँ भी लगती है और यहाँ भी। ठीक है, और एक हो गया पश्चिम बंगाल। यानी कि पांच राज्य ऐसे हैं भारत के जिनकी सीमाएं पश्चिम जो है बांग्लादेश से लगती हैं। ठीक है, और बांग्लादेश भारत के साथ सर्वाधिक सीमा बनाने वाला, स्थलीय सीमा बनाने वाला देश है। ठीक है, लगभग चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की सीमा बांग्लादेश की भारत के साथ संलग्न है। ठीक, और म्यांमार के साथ कौन-कौन से राज्य सीमा बनाते हैं? एक तो मिजोरम हो गया, मणिपुर हो गया, नागालैंड हो गया और अरुणाचल प्रदेश हो गया। चार राज्य हैं जो म्यांमार के साथ सीमा साझा करते हैं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न पढ़िए आप। निम्न में से राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन के अंतर्गत कौन सी फसलें शामिल हैं? राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन, आप कॉमन सेंस के आधार पर लगा सकते हो इस प्रश्न को कि देश के अंदर कौन सी ऐसी फसलें हैं जो मुख्यतः हैं खाई जाती हैं। ठीक है, एक हो गया चावल, एक हो गया गेहूं और एक है दाल। यानी ऑप्शन नंबर डी एकदम सही है। गेहूं, चावल और दाल राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन के अंतर्गत आने वाली फसलें हैं। ओके, चलिए देखिए राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन के अंतर्गत गेहूं, चावल और दलहन को शामिल किया गया है ताकि खाद्यान्न उत्पादन में आई स्थिरता और बढ़ती जनसंख्या की खाद्य उपभोग में खाद्य सुरक्षा की स्थिति को सुनिश्चित किया जा सके, जनसंख्या के उपभोग को पूर्ण किया जा सके। ठीक है, चलिए।
देखिए चौथा प्रश्न है, आलू में ब्लैक हार्ट का कारक होता है। देखिए जब आलू जो होता है वो लंबे समय तक रखा रहता है तो उसमें आप जब उसको काटोगे तो एक काला काला धब्बा बन जाता है बीच में, उसी को हम ब्लैक हार्ट डिजीज़ बोलते हैं। यानी कि ब्लैक हार्ट डिजीज़ जो होता है वो आलू से संबंधित रोग होता है और ये होता है ऑक्सीजन की कमी के कारण। ठीक है, ऑक्सीजन की कमी के कारण होता है आलू में ब्लैक हार्ट डिजीज़। आप देखेंगे इस तरीके से अगर आलू लंबे समय तक रखा रहे तो इस तरीके से ये उसमें रोग हो जाता है और ये ऑक्सीजन की कमी के कारण होता है। ठीक है, चलिए पांचवा प्रश्न है, निम्न में से कौन सा रोग नाइट्रेट संदूषित भोजन तथा जल के उपयोग द्वारा होता है? यानी कि नाइट्रेट संदूषित भोजन है या फिर जल का जो उपयोग करता है कोई व्यक्ति, इस तरीके से नाइट्रेट से संबंधित जो मिलावट वाला जल होता है, तो इनमें से कौन सा रोग हो जाता है? देखिए इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी है, ब्लू बेबी सिंड्रोम जो रोग होता है वो नाइट्रेट संदूषित यानी कि नाइट्रोट से नाइट्रेट से युक्त भोजन और जल का सेवन करने से होता है। ठीक है, ब्लू बेबी सिंड्रोम। इसमें क्या होता है कि यह रुधिर में उपस्थित हीमोग्लोबिन के साथ मिलकर मैट हीमोग्लोबिन का निर्माण करता है और इसके परिणाम स्वरूप ऑक्सीजन की मात्रा शरीर में घटने लगती है और फिर धीरे धीरे शरीर नीला पड़ने लगता है। इसी को बोलते हैं ब्लू बेबी सिंड्रोम। ठीक है, चलिए छठवां प्रश्न है, कौन सा देश रेमन मैग्सेसे जो पुरस्कार है मैग्सेसे पुरस्कार देता है? अभी हाल ही में आपको पता होगा कि डॉक्टर आर रवि कन्नन को, जो कि असम के एक कैंसर रोग विशेषज्ञ हैं, उनको 2023 का रेमन मैग्सेसे अवार्ड दिया गया है। तो आपको बताना है रेमन मैग्सेसे अवार्ड जो है कौन सा देश प्रोवाइड कराता है। देखिए इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, फिलीपींस देश है। उसके राष्ट्रपति थे रेमन मैग्सेसे। उनकी पुण्य उनकी जो जयंती है 31 अगस्त को यह पुरस्कार प्रोवाइड कराया जाता है और ये पुरस्कार वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन से प्रोवाइड कराया जा रहा है। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में सबसे पहले भारतीय बने थे विनोबा भावे, जिनको यह पुरस्कार दिया गया था। इसको भी याद रखना कि रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त सबसे पहले भारतीय विनोबा भावे ही थे। और यह पुरस्कार जो है मैग्सेसे, जो कि फिलीपींस के राष्ट्रपति रह चुके हैं और एक हवाई दुर्घटना में उनकी मृत्यु हो गई थी, उनकी जो जयंती होती है 31 अगस्त को, उस दिन को यह पुरस्कार प्रोवाइड कराया जाता है। और लोक सेवा, सामुदायिक सेवा, पत्रकारिता, साहित्य, सृजनात्मक कला और अंतर्राष्ट्रीय सूझबूझ के लिए यह पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है, 2023 में चार लोगों को मिला है। चार में से एक है हमारे रवि कन्नन, जो कि कैंसर रोग विशेषज्ञ हैं, इनको भी ये पुरस्कार मिला है। ठीक है, और पहले भारतीय विनोबा भावे थे जिनको वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में यह पुरस्कार मिला था।
सातवां प्रश्न पढ़िए, निम्न में से कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य नहीं है? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ा कीजिए, हाँ पूछा है या ना पूछा है। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का सदस्य कौन सा देश नहीं है? आपको बताना है स्थायी सदस्य। आपको पता होगा पांच तो स्थायी सदस्य हैं और दस अस्थायी सदस्य रहते हैं। अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल दो साल का होता है। ठीक है, चलिए देखिए ऑस्ट्रेलिया जो है स्थायी सदस्य नहीं है यूएनएससी का, यूनाइटेड नेशन नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का। ठीक है, बाकी यूके है, फ्रांस है, यूएसए है, ठीक है, और कौन हो गया, एक हो गया रसिया और दूसरा हो गया चाइना। ये पांच देश हैं जो कि यूनाइटेड नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर हैं। ठीक, यूएसए, ब्रिटेन, चीन, फ्रांस और रूस। ठीक, और अभी प्रेजेंट में जो अस्थायी सदस्य हैं जैसे अल्बानिया, ब्राजील है, इक्वाडोर है, गैबोन है, Ghana, Japan, Malta, Mozambique, Switzerland और यूनाइटेड अरब अमीरात। ये दस सदस्य हैं जो अस्थायी हैं और इनका कार्यकाल दो वर्षों के लिए है। इसका उद्देश्य है किसका, यूएनएससी यानी अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा कायम रखना है। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का जो उद्देश्य है। इसकी स्थापना होती है सत्रह जनवरी उन्नीस सौ छियालीस को और संयुक्त राष्ट्र के कुल छह अंग होते हैं और छह अंग इस प्रकार हैं जैसे संयुक्त राष्ट्र महासभा, सुरक्षा परिषद हो गया और संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद हो गया, संयुक्त राष्ट्र न्यास परिषद हो गया, संयुक्त न्यायालय, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय हो गया और संयुक्त राष्ट्र सचिवालय हो गया। ठीक है, अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए कि अंतर्राष्ट्रीय जो न्यायालय है वो कहाँ पर स्थापित है, किस देश में है। ठीक, चलिए अपना जवाब हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हो। आठवां प्रश्न है, शिव सुंदरम प्रपात किस नदी के मुहाने पर स्थित है? शिव सुंदरम प्रपात यानी शिव सुंदरम वाटरफॉल जो है आपको बताना है किस नदी पर स्थित है। देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब है option number C, Shiv Sundaram प्रपात जो है कावेरी नदी पर स्थित है। ठीक है, और इसकी ऊंचाई जो है नब्बे मीटर है। कर्नाटक राज्य में स्थित है शिव सुंदरम प्रपात कावेरी नदी पर। शिव सुंदर, और देखिए आप जोग जलप्रपात जो है ये भी कर्नाटक में स्थित है और इसको महात्मा गांधी जलप्रपात या गरसोप्पा जलप्रपात भी कहते हैं। यानी जोग जलप्रपात को गरसोप्पा जलप्रपात भी कहते हैं और महात्मा गांधी जलप्रपात भी कहते हैं। और ये आपको मिलेगा कर्नाटक में सारावती नदी पर, जिसकी ऊंचाई 255 मीटर है। यानी कि जोग जलप्रपात की ऊंचाई 255 मीटर है। ठीक है, चलिए दुनिया का सबसे ऊंचा झरना जो है, वाटरफॉल जो है, एंजल जलप्रपात है, जिसकी ऊंचाई नौ सौ उन्यासी मीटर है और ये आपको मिलेगा वेनेजुएला में और वेनेजुएला एक दक्षिण अमेरिकी देश है। इस देश में कैरोनी नदी है मुख्य रिवर और उसकी जो सहायक है चुरुण नदी, उसी पर बना हुआ है एंजल जलप्रपात। ठीक है, कपिलधारा जलप्रपात नर्मदा नदी पर है। आपको बताना है अब कमेंट सेक्शन में कि कपिलधारा जलप्रपात किस राज्य में स्थित है। ठीक है, नौवां प्रश्न, शोर मंदिर कहाँ पर स्थित है? महाबलीपुरम में, तिरुवनंतपुरम में, द्वारका में या विशाखापत्तनम में? देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर वन है, महाबलीपुरम में है शोर मंदिर। ठीक है, चलिए इसके दर्शन कर लेते हैं एक बार। देखिए ये है आपका शोर मंदिर, द्रविड़ शैली में बना हुआ है। देखिए मुख्यतः दो ही शैलियाँ फेमस हैं, बट तीसरी शैली भी है, एक द्रविड़ शैली, एक नागर शैली और एक है बेसर शैली। द्रविड़ शैली के मंदिर जो होते हैं, सॉरी दक्षिण भारत में जो मंदिर होते हैं वो द्रविड़ शैली में बने होते हैं। आप देखोगे इस तरीके से ऊपर चौखर होता है, ठीक है, इस तरीके से ये घटती जाती है, इसकी जो है लंबाई चौड़ाई, इस तरीके से ये होते हैं मंदिर, ठीक है, दक्षिण भारत में। लेकिन उत्तर भारत में और दक्षिण भारत के ये जो मंदिर होते हैं ये द्रविड़ शैली में बने होते हैं, लेकिन उत्तर भारत में आप देखोगे मंदिर जो होते हैं इस तरीके से होते हैं, ठीक है, इस तरीके से होते हैं, ठीक, आपने देखा भी होगा। तो ये होते हैं नागर शैली में और ये मंदिर होते हैं द्रविड़ शैली में। इन दोनों का ही कॉम्बिनेशन होता है एक, जिसको हम बेसर शैली बोलते हैं, और ये मुख्यतः जो गुजरात वाला रीजन है, गुजरात, राजस्थान और महाराष्ट्र, यहाँ पर कुछ मंदिर मिलते हैं बेसर शैली के, ठीक है। बेसर शैली में द्रविड़ और नागर शैली दोनों का ही मिक्सअप रहता है। शोर मंदिर जो होता है, यानी ये जो मंदिर है शोर मंदिर, ये महाबलीपुरम में स्थित है। ये एकाश्म मंदिर है। एकाश्म का मतलब होता है एक पत्थर को काट कर बनाया गया है, इसको अलग-अलग पत्थरों से जोड़कर नहीं, सिर्फ एक ही पत्थर को काट कर बनाया गया है। और ये एक रथ मंदिर है, सप्त पैगोड़ा आदि नामों से इसको भी जाना जाता है। शोर मंदिर जो है इनकी संख्या आठ है। शोर मंदिर को नरसिंह वर्मन प्रथम ने बनवाया था, जो कि पल्लव वंश के एक महानतम शासक हुए। नरसिंह वर्मन फर्स्ट ने बनवाया था शोर मंदिर। पल्लव वंश की राजधानी कांचीपुरम थी, ध्यान रखना। और कांची के कैलाश मंदिर का निर्माण भी जो है नरसिंह वर्मन सेकंड के द्वारा करवाया गया था। बैकुंठ पेरुमल मंदिर कांचीपुरम में ही स्थित है, इसको भी याद रखेंगे आप। कुल मिलाकर याद रखिए, महाबलीपुरम में शोर मंदिर है, पहली चीज। इसका निर्माण जो है पल्लव वंश के शासक नरसिंह वर्मन ने करवाया था, ठीक है। दूसरी चीज याद रखेंगे। और तीसरी चीज याद रखेंगे, बैकुंठ पेरुमल मंदिर, ये कांचीपुरम में स्थित है, बस इतना याद रखिए। दसवां प्रश्न पढ़िए, संविधान सभा की केंद्रीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा की केंद्रीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? और इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी है, पंडित जवाहरलाल नेहरू थे संविधान सभा की जो केंद्रीय संविधान समिति थी उसके अध्यक्ष। ठीक है, चलिए थोड़ी सी डिटेल देख लेते हैं यहाँ पर, एक सेकेंड। हम्म।
संविधान सभा के केंद्रीय संविधान समिति के एवं शक्ति समिति के दोनों के अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। संचालन समिति के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे और प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। संविधान सभा के पहले निर्वाचित अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। आपको पता होगा कि 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की पहली बैठक होती है, जिसमें डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष चुना जाता है। लेकिन उसके अगले दिन, एक दिन छोड़ के, यानी 11 दिसंबर को 1946 में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुना जाता है। ठीक, और 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव को प्रस्तुत किया था संविधान सभा के सामने, और जो कि बाद में चलकर संविधान की उद्देशिका बनती है। ठीक है, इस तरीके से जो है संविधान सभा शुरू हुई और 26 नवंबर संविधान सभा की जो अंतिम बैठक थी 24 दिसंबर 24 जनवरी 1950 को होती है। ठीक है, और 26 जनवरी 1950 को संविधान पूरी तरीके से लागू होता है। संविधान सभा का प्रतीक चिन्ह था हाथी, इन्हें भी याद रखेंगे आप। ओके, चलिए ग्यारहवां प्रश्न है, ब्रिटिश काल में भारत में प्रथम जनगणना किसके काल में हुई थी? आपको बताना है, जब ब्रिटिशर्स का रूल था इंडिया पर तो सबसे पहली जो जनगणना हुई थी किसके काल में हुई थी? Lord Dufferin, Lord Ripon, Lord Mayo या लॉर्ड लिटन? देखिए, वर्ष सत्रह सौ इक्यासी, नहीं सत्रह सौ नहीं, अट्ठारह सौ इक्यासी में, अठारह सौ एक सेकेंड, इक्यासी नहीं, ग्यारहवां प्रश्न पढ़िए, ब्रिटिश काल में भारत में प्रथम जनगणना किसके काल में हुई थी? आपके ऑप्शंस हैं Lord Dufferin, Lord Ripon, Lord Mayo या फिर लॉर्ड लिटन। देखिए, पहली जनगणना होती है अठारह सौ बहत्तर में। अब आप अनुमान लगाइए, डफरिन का जो कार्यकाल था वो 80 से पिचासी तक था, 1880 से पिचासी, क्योंकि कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पिचासी में होती है। ठीक है, और हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी है, लॉर्ड मेयो के काल में प्रथम जनगणना होती है भारत में। ठीक है, चलिए डिटेल देख लेते हैं। भारत में प्रथम जनगणना अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के काल में होती है। ठीक, भारत में नियमित जनगणना अठारह सौ इक्यासी से लॉर्ड रिपन के काल में स्टार्ट होती है, यानी कि कंटिन्यू रहती है अठारह सौ इक्यासी से। लॉर्ड मेयो ने अजमेर में अठारह सौ बहत्तर में मेयो कॉलेज की स्थापना की थी और अठारह सौ बहत्तर में कृषि विभाग की स्थापना की थी। ठीक है, डफरिन के समय में ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी अठारह सौ पिचासी में कांग्रेस की स्थापना होती है डफरिन के समय में, और पहला अधिवेशन होता है मुंबई में, जिसके अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। ठीक है, चलिए।
बारहवां प्रश्न है, आपको बताना है डिएगो गार्सिया द्वीप किस महासागर में स्थित है। देखिए डिएगो गार्सिया पर अभी यूएसए का कब्जा है, आपको बताना है ये किस महासागर में स्थित है, ये जो द्वीप है। प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर या फिर आर्कटिक महासागर। देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी है, ये डिएगो गार्सिया मिलेगा आपको हिंद महासागर में। चलिए दर्शन कर लेते हैं एक बार, ठीक है। चलिए पहले मैप देख लेते हैं, उसके बाद डिटेल में देख लेंगे। देखिए डिएगो गार्सिया मिलेगा आपको, ये, ये देख रहे हैं आप, यही है डिएगो गार्सिया द्वीप, ठीक। यहाँ पर न्यूमोर द्वीप है जो कि कोलकाता में स्थित है, बांग्लादेश और कोलकाता की जो बाउंड्री है वहाँ पर स्थित है न्यूमोर द्वीप, ठीक है। चलिए देखिए करंट अफेयर में हमने जो बदलाव किया है वो इस प्रकार है। पहले हम क्वेश्चन और आंसर की फॉर्म में करंट अफेयर को देखते थे, अभी हम क्या करेंगे, फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन देंगे आपको, ठीक है। जैसे मेजर ध्यानचंद हॉकी टूर्नामेंट 2023 को जीता है श्रीनगर ने। मिस वर्ल्ड 2023 के फिनाले का आयोजन जम्मू एंड कश्मीर में होगा। ताइवान की राजधानी ताइपे में पहला हिंदू मंदिर बनेगा। महेंद्रगिरी यह एक युद्धपोत है जो कि भारतीय नौसेना में शामिल किया गया है। मिस दीवा यूनिवर्स 2023 जो कि जीता है श्वेता शारदा ने। उत्तर प्रदेश का हर जिले में, उत्तर प्रदेश के हर जिले में साइबर क्राइम स्टेशन की स्थापना की जाएगी। Pitch side my life in Indian cricket ये एक ऑटोबायोग्राफी यानी आत्मकथा है अमृत माथुर की, ठीक है। चलिए अगला फैक्ट है, करंट अफेयर फैक्ट है, एकता कपूर बनी भारतीय महिला, पहली भारतीय महिला जिन्हें मिला है अंतर्राष्ट्रीय एमी पुरस्कार, एकता कपूर। इसरो का आदित्य एल वन सूर्य के मिशन, सूर्य के अध्ययन के लिए एक मिशन है। नेहरू मेमोरियल संग्रहालय का नाम बदलकर अब प्रधानमंत्री संग्रहालय कर दिया गया है। देश के प्रथम वित्त मंत्री आर के शनमुखम चेट्टी की प्रतिमा का अनावरण कोयम्बटूर में किया गया, केंद्रीय कपड़ा मंत्री पीयूष गोयल के द्वारा। रेलवे बोर्ड की प्रथम महिला अध्यक्ष और सीईओ बनी है जया वर्मा। बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट है, रेलवे बोर्ड की प्रथम महिला अध्यक्ष और सीईओ जया वर्मा सिन्हा। फीडे यानी वित्त उद्योग विकास परिषद के अध्यक्ष बने हैं उमेश रेवंकर, ठीक है। देखिए ये था हमारा करंट अफेयर से जो बदलाव हमने किया है उससे रिलेटेड था। अगर आपको पसंद आया है और नहीं पसंद आया है अपनी राय कमेंट सेक्शन में दे सकते हो। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। और अभी तक आपने GS FIGHTERS को सब्सक्राइब नहीं किया है तो GS FIGHTERS आपका अपना चैनल है, इसको सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो पसंद आया है तो लाइक किए बिना जाना नहीं, ठीक है। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए प्रत्येक टेस्ट की PDF के लिए। चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। Thank you very much.